नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे Uttarakhand की खबरों पर। Uttarakhand में आज से टिहरी झील महोत्सव शुरू हो गया है। मेले का उद्घाटन मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सुबह 11 बजे किया। उन्होंने मेले में देव डोलियों की पूजा अर्चना कर आशीर्वाद लिया। इसके बाद कोटी कॉलोनी में साहसिक खेलों की जानकारी ली। साथ ही सेना, आईटीबीपी और बीएसएफ के जवान वाटर स्पोर्ट्स में करतब दिखाते रहे। कृषि मंत्री सुबोध उनियाल, उच्च शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत भी इस दौरान मौजूद रहे। जनता पर एक बार फिर से महंगाई की मार पड़ी है। दरअसल घरेलू गैस सिलेंडर के दाम तेल कंपनियों ने फिर बढ़ा दिए हैं, जिस पर अब सियासत भी शुरू हो गई है। कांग्रेस ने रसोई गैस के बढ़ते दामों के विरोध में देहरादून में गैस एजेंसी के बाहर बढ़ी हुई कीमतों के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कहा था कि हम गैस के रेट कम पड़ेंगे, आप कम करेंगे, लेकिन अब आप देखिए कि चार सौ रुपये का सिलेंडर जब कांग्रेस शासन में था और आज लगातार बढ़ते बढ़ते आठ सौ और नौ सौ रुपये का हो गया। और गैस ही नहीं, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, इसकी महंगाई लगातार बढ़ रही है, सब्जियों के दाम बढ़ रहे हैं। मोदी सरकार बिल्कुल सोई हुई सरकार है और Uttarakhand सरकार तो बिल्कुल जीरो सरकार है, आज तक उसने कुछ नहीं करा है। तो इस पर के लेकर आज कांग्रेस के लोगों ने जो प्रदर्शन किया है, अगर इसी प्रकार ये लगातार रेट बढ़ते रहे तो हम धरना प्रदर्शन करेंगे, जेल जाने से नहीं डरेंगे और लगातार हम सड़कों पर उतरेंगे।
Uttarakhand में बढ़ती महंगाई पर सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस ने राज्य भर में केंद्र और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह ने केंद्र और राज्य सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सत्ता में आने से पहले सरकार ने बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार का नारा दिया था, लेकिन चुनाव जीतने के बाद सरकार इस नारे को भूल गई है।
सत्ता में बैठे हुए लोगों ने, चाहे लोकसभा का चुनाव हुआ या किसी राज्य की विधानसभा का चुनाव हुआ, एक ही नारा बुलंद करने का काम किया कि बहुत ही महंगाई की मार अब की बार भाजपा सरकार। सरकार आई, प्रचंड बहुमत के साथ आई, लेकिन महंगाई अपने चरम पर है। आए दिन गैस के दाम बढ़ रहे हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, डीजल के दाम बढ़ रहे हैं। गरीब आदमी का जीना दुर्लभ हो गया है। एक ओर कोरोना की महामारी से जंग लड़ रहा है, दूसरी ओर जो है महंगाई से वो जंग लड़ने का काम कर रहा है। जो वादा सरकार ने किया था उसके विपरीत सरकार आचरण कर रही है। और इस विषय को जो है हमने सदन में भी उठाया, सदन के बाहर भी जो है हम लगातार महंगाई के विरोध में धरना प्रदर्शन करने का काम कर रहे हैं, लेकिन सरकार के कान पर जूं नहीं रेंग रहे, रह रही है। और निश्चित रूप से इसको हम एक बड़े आंदोलन के रूप में परिवर्तित करने का काम करें।
Congress के प्रदेश सचिव और लालकुआ विधानसभा प्रभारी विजय चंद्रा ने दावा किया है कि 2022 में Uttarakhand में कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। उन्होंने वर्तमान सरकार पर हर मोर्चे पर विफल होने का आरोप लगाते हुए कहा कि BJP सरकार के कार्यकाल में विकास कार्य पूरी तरह से ठप पड़े हैं, बेरोजगारी बढ़ी है, रोजगार के अवसर समाप्त हुए हैं।
जरूर यहाँ इस समय स्थानीय मुद्दे बहुत हावी हैं, क्योंकि विकास बिल्कुल नहीं हुआ। विकास की राजनीति पे ही ज़्यादा दर यहाँ पे है, क्योंकि ये लोग विकास की बात कह कि सत्ता में ये लोग आए थे कि हम चौमुखी विकास करेंगे, मगर आज देखिए चौमुखी विकास तो बहुत बहुत दूर की बात है। कोई भी विकास के नाम पे यहाँ पे जीरो हुआ है। और देख लीजिए यहाँ पे आप आपके संज्ञान में होगा कि गोलापार जैसे हमारा आईएसबीटी बनना था, बंद निर्माणाधीन आईएसबीटी को इन लोगों ने वहाँ से हटवा करके और नई जगह बनाने की बात बोली थी। चार साल बीत चुके हैं, अभी तक नहीं बनाए इन लोगों ने, अब भी नहीं बना पाएंगे। और ये क्षेत्र की जनता के साथ छल के अलावा कोई कार्य नहीं है। 2022 में हमारी सरकार पूर्ण बहुमत से आएगी, क्योंकि जनता समझ चुकी है और जनता ने ठान लिया है कि भारतीय जनता पार्टी को इस प्रदेश से हटा करके कांग्रेस को लाना है और विकास को करना है।
BJP के पूर्व नगर महामंत्री और नगर पंचायत के पूर्व सभासद पवन उर्फ नीलू चौधरी के निधन पर BJP के वरिष्ठ नेताओं और मंडल के सभी कार्यकर्ताओं ने स्थानीय गुरुद्वारा सिंह सभा के सभागार में शोक सभा आयोजित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। शोक सभा में जिला अध्यक्ष प्रदीप बिष्ट, विधायक नवीन चंद्र दुमका सहित मंडल के पदाधिकारियों ने पवन उर्फ नीलू चौधरी के निधन पर गहरा शोक प्रकट किया।
नीलू चौधरी उर्फ पवन चौधरी, जो कि भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ता, पूर्व में सभासद, लालकुआ के प्रमुख व्यवसायी, प्रमुख समाजसेवी, अल्पायु में आज हमारे बीच में नहीं है। अभी हमने उनकी शोक श्रद्धांजलि सभा की है। निश्चित रूप से समाज में एक शक्तिपुंज के रूप में स्थापित नीलू चौधरी का अचानक जाना हम सब के लिए दुखद है, हृदय विदारक है। और कोई भी व्यक्ति ऐसे अवसर पर एक ही प्रार्थना कर सकता है कि उनकी आत्मा को शांति मिले।
परमपिता परमेश्वर की इच्छा के आगे किसी की इच्छा नहीं चली। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उसके अपने चरणों में स्थान दे, उसको सदगति दे। इस असहनीय पीड़ा को उसके परिवार को सहने की क्षमता प्रदान करे। हम सब भारतीय जनता पार्टी का जिला नैनीताल का परिवार, उस परिवार के लिए, उस आत्मा के लिए हम कह सकते हैं, उसके लिए हम बहुत दुखी हैं और उस परिवार को ताकत प्रदान करे, प्रभु से यही कल्पना करते हैं।
टिहरी गढ़वाल के देवप्रयाग के पहले पूर्वाभ्यास के तहत बसंत पंचमी पर एक बार फिर गंगा घाटों पर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ जुटी, जिसको देखते हुए पुलिस प्रशासन ने पूरी तैयारी पहले से कर ली थी। भीड़ बढ़ने के साथ ही बॉर्डर पर कोरोना की रैंडम जांच भी बढ़ा दी गई। बता दें, देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम स्थल है, यहीं से दोनों मिलकर गंगा नदी बन जाती है।
मसूरी से विधायक गणेश जोशी ने शहीद मेजर चित्रेश बिष्ट को श्रद्धांजलि अर्पित की। विधायक ने शहीद मेजर चित्रेश बिष्ट की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। नेहरू कॉलोनी स्थित शहीद मेजर चित्रेश बिष्ट के आवास पर विधायक उन्हें श्रद्धांजलि देने पहुंचे थे। बता दें, पुलवामा हमले के बाद आईईडी डिफ्यूज करते वक्त हुए ब्लास्ट में मेजर शहीद हो गए थे। विश्व प्रसिद्ध श्री बद्रीनाथ धाम के कपाट 18 मई सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट पर खुल जाएंगे। तेल कलश यात्रा 29 अप्रैल से शुरू होगी। बसंत पंचमी के अवसर पर नरेंद्र नगर राज दरबार में महाराजा मनुजयेंद्र शाह की उपस्थिति में आयोजित धार्मिक समारोह विधि विधान पूर्वक बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तिथि तय हुई। प्रदेश के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने बसंत पंचमी के शुभ अवसर पर बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तिथि घोषित होने पर प्रशंसा व्यक्त की। Uttarakhand के जनपद उधम सिंह नगर के एसएसपी दिलीप सिंह कुंवर ने नशे के विरुद्ध अभियान चलाया। नशा मुक्त देवभूमि नाम से अभियान के तहत जिले के थानों में लगातार कच्ची शराब, स्मैक और नशे के कैप्सूल, चरस, अफीम, गांजा, नशीले इंजेक्शन पुलिस ने पकड़े हैं। नशा मुक्त अभियान चलाते हुए एएसपी प्रमोद कुमार, सीओ अक्षय प्रहलाद कोड़े के नेतृत्व में एक गोष्ठी का आयोजन वरिष्ठ कांग्रेसी नेता शफीक अंसारी के निवास पर किया गया, जिसमें लोगों ने अपने अपने विचार रखे।
यही हमारी अपील है, प्रार्थना है कि देखिए ये तो घर घर में अब ऐसा पैर पसार चुका है कि अगर हम समय रहते नहीं चेते तो हमारी सोसाइटी, यंग जनरेशन बिल्कुल ध्वस्त हो जाएगी। तो सभी सबसे सर्वप्रथम जो अपने माँ बाप हैं उनको ध्यान रखना चाहिए, उनके बच्चे क्या कर रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, पैसे अगर मांग रहा है तो किस लिए पैसे मांग रहा है, कहाँ जा रहा है, कब आ रहा है वापस, तो उसकी कारगुजारी भी देखिए नज़र रखनी पड़ेगी। उसके बाद जो अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो इस गलत काम में लिप्त है, ड्रग्स बेच रहा है, कहाँ से लेके आ रहा है, किसको बेच रहा है, उसके संबंध में सूचना पुलिस को दी जाए, उसका नाम गोपनीय रखा जाएगा और उस पर विधि सम्मत कार्रवाई जो है वो की जाएगी।
Uttarakhand की आपदा प्रभावित TAPOVAN सुरंग से शव निकालने का सिलसिला अब भी जारी है। ग्लेशियर ढहने से अचानक आई बाढ़ की वजह से अब तक अट्ठावन लोगों के शव निकाले जा चुके हैं। अकेले TAPOVAN सुरंग से ही अब तक 11 शव निकाले जा चुके हैं। इस बीच TAPOVAN सुरंग को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। जानकारी के मुताबिक TAPOVAN टनल में जमा हुए मलबे में पांच दिनों तक जिंदा लोग फंसे रहे। सुरंग से निकाले गए ग्यारह में से छह शवों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये बड़ा खुलासा हुआ है। Uttarakhand की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया के और तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए NewZ World India.